नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक बीएलओ है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत कार्य कर रहे हैं और अब जो 2020 में पंचायत चुनाव होने वाले हैं, जिसकी तिथि का ऐलान हो चुका है और जनवरी महीने में पंचायत चुनाव यानी कि सरपंचों के चुनाव हो जाएँगे और इस दौरान आपका कार्य क्या होगा, इस वीडियो के माध्यम से संपूर्ण जानकारी देने के लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी साथियों के मैसेज आ रहे थे कि इसका क्या हो सकता है, क्या हमारी ड्यूटी लगेगी या नहीं लगेगी, क्या होने वाला है। तो संपूर्ण वीडियो एक बार देख लेना और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपकी सहायता से संबंधित आगे भी कई प्रकार के आपको वीडियो मिलते रहेंगे। तो बिना कुछ देरी किए आगे बढ़ते हैं कि क्या हो सकता है। सबसे पहले बीएलओ, बूथ लेवल ऑफिसर, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत कार्य करता है, यानी कि बीएलओ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में प्रतिनियुक्ति पर कार्य करता है। वो कोई अलग से पोस्ट नहीं होती है, जबकि संबंधित राज्य सरकार के कार्मिक को, विशेषकर शिक्षकों को ही इसमें लगाया जाता है ज़्यादातर, और उन्हें बीएलओ के रूप में कार्य करवाया जाता है। लेकिन ये जो पंचायत राज चुनाव होते हैं वो राज्य निर्वाचन आयोग के अंतर्गत होते हैं और भारत निर्वाचन आयोग है, इसका इससे कोई संबंध नहीं होता है। तो इसीलिए बीएलओ जो होता है, क्योंकि जब हम पंचायत चुनाव की बात करते हैं तो उस समय हमारे मतदान केंद्र संख्या भी बदल जाते हैं, अलग-अलग क्षेत्र के अलग-अलग रूप में आते हैं, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में हम ये देखते हैं कि राज्य निर्वाचन आयोग में बीएलओ को प्रगणक बनाया जाता है और प्रगणक अलग से कोई व्यक्ति नहीं होता, वही होता है बीएलओ जिसे पंचायत चुनावों के दौरान प्रगणक नाम दिया जाता है और उस प्रगणक को उस संबंधित भाग संख्या पर लगाया जाता है और जिसे प्रगणक नियुक्त किया जाता है उसका संपूर्ण उसके, उसका दायित्व बनता है कि उस दौरान जो पुनरीक्षण कार्यक्रम चलता है मतदाता को नाम जुड़वाने, कटवाने और संशोधन के लिए, तो उस दौरान वह बीएलओ के रूप में, बीएलओ जिस प्रकार से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत कार्य करता है, उसी प्रकार से प्रगणक भी एक यहाँ पर जिम्मेदारी के साथ कार्य करता है। लेकिन चुनाव ड्यूटी का जहाँ तक प्रश्न है तो जब हम विधानसभा और लोकसभा चुनाव की बात करते हैं तो उस दौरान बीएलओ को फ्री रखा जाता है, न सिर्फ बीएलओ को बल्कि सुपरवाइजर को भी फ्री रखा जाता है चुनाव ड्यूटी से। लेकिन इस दौरान जब हम यहाँ पर बात करेंगे कि राज्य निर्वाचन आयोग के अंतर्गत जो पंचायत राज चुनाव होने वाले हैं, पंचायतों के जो चुनाव होने वाले हैं, वहाँ पर उन्हीं बीएलओ को चुनाव ड्यूटी से मुक्त रखा जाएगा जो प्रगणक के रूप में नियुक्त किए गए, जिन्हें प्रगणक की भूमिका में, क्योंकि कई बीएलओ जैसे हैं जिन्हें प्रगणक के रूप में नहीं नियुक्त किया गया है, वो हालाँकि बीएलओ के रूप में तो कार्य कर रहे हैं, लेकिन इस पंचायत चुनाव में प्रगणक नहीं बनाया गया। प्रगणक पंचायत स्तर पर 2-3 जनों को बनाया गया है, बाकी अगर अलग-अलग मतदान केंद्र के लिए अलग-अलग बीएलओ है तो उस दौरान उनको प्रगणक के रूप में नियुक्ति नहीं की गई। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो बीएलओ प्रगणक के रूप में कार्य कर रहे हैं, मतलब जो पुनरीक्षण कार्यक्रम में फॉर्म नंबर एक, फॉर्म नंबर दो और फॉर्म नंबर तीन भर के इस दौरान जो कार्य कर रहे हैं तो उन्हें चुनाव ड्यूटी से मुक्त रखा जा सकता है, अन्यथा जो अन्य बीएलओ है उन्हें चुनाव ड्यूटी लगाई जा सकती है। तो मतलब यूँ मान के चलिए कि चुनाव ड्यूटी में उन्हीं बीएलओ को चुनाव ड्यूटी से मुक्त रखा जाएगा। मुक्त का मतलब ये है कि उन्हें छुट्टी नहीं होगी, बल्कि यहाँ मतदान केंद्र पर, संबंधित मतदान केंद्र पर उन्हें ड्यूटी देनी पड़ेगी, क्योंकि उस दिन जो पोलिंग पार्टी वगैरह आती है उनको उनकी व्यवस्था करने का, उन्हें हर चीज़ के बारे में जानने का अधिकार के अधिकार मतलब उनकी ड्यूटी किसकी होगी, प्रगणक की ही होगी। तो अगर आप एक पंचायत चुनाव के अंतर्गत कार्य कर रहे हैं, राज्य निर्वाचन आयोग के अंतर्गत अगर आप एक प्रगणक है, तो ये थी आपके लिए संपूर्ण जानकारी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।